हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि सभी लोग मस्त होंगे। तो दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास 11th का फिजिक्स का चैप्टर 10, जिसका नाम है Mechanical Properties of Fluid, या कह सकते हो fluid_mechanics। ठीक है, इससे पहले हमने, अ, सो-, कह सकते हो Mechanical Properties of Solid के बारे में कंप्लीट डिस्कशन कर दिया है। उसका प्लेलिस्ट भी हमने बनाया है। टोटल 3 वीडियोस हैं और 3 वीडियोस में हमने उस चैप्टर को कंप्लीटली डिस्कस कर दिया है। यदि आपने उन लेक्चर्स को नहीं देखा है तो एक बार हमारे प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ पर आपको Mechanical Properties of Solid के नाम से एक लिंक मिल जाएगा, या फिर कह सकते हो कि एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा। उस प्लेलिस्ट को ओपन करके आप चाहें तो उन तीनों लेक्चर्स को देख सकते हैं। उससे, अ, कह सकते हो बहुत ही ईजी वे में आपको समझ में आ जाएगा उस चैप्टर के बारे में। तो आज के इस लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे fluid_mechanics। ठीक है, fluid_mechanics पढ़ने से पहले समझ लो कि ये किसके बारे में डिस्कशन करता है, या फिर सब पहले तो हम समझते हैं कि फ्लूइड क्या होता है। फ्लूइड, इसके नेम से ही क्लियर है, दो substances which can flow easily. ठीक है ना, दो substances which can flow easily are called fluid. ऐसे सब्सटेंसेस यहाँ पे लिखते हैं, those substances which can, which can flow easily. ठीक है, ऐसे सब्सटेंसेस जो आसानी से फ्लो कर सकते हैं उन्हें हम बोलते हैं फ्लूइड। ठीक है, यहाँ पे पढ़ रहे हैं आप मैकेनिक्स। ठीक है, मैकेनिक्स आपने ऑलरेडी पढ़ लिया है, आपने चैप्टर 4 में पढ़ा था मैकेनिक्स के बारे में, चैप्टर 3 में भी पढ़ा है मैकेनिक्स के बारे में। ठीक है, चैप्टर 3, 4, 5, 6 ये सारे मैकेनिक्स ही पढ़ा था। मैकेनिक्स के आपने कई सारे ब्रांचेस भी पढ़ा था। ठीक है, तो यहाँ पे fluid_mechanics के बारे में पढ़ना है, यानी कि जब वाटर के मालिक्यूल या कह सकते हो किसी फ्लूइड के मालिक्यूल, ऑयल भी हो सकता है या फिर कह सकते हो गैसेस भी हो सकते हैं, ठीक है, उनके मालिक्यूल जब मूव करते हैं from one point to another point, तो पहला कंडीशन होगा कि वो मूव कर सकते हैं, और दूसरा पॉइंट ये होगा कि दूसरा कंडीशन होगा कि वो रेस्ट में होंगे। ठीक है, तो उनके बारे में जो डिटेल स्टडी है वो हमें इस fluid_mechanics से मिलता है। ठीक है, fluid_mechanics को बेसिकली 2 पार्ट में डिवाइड किया गया है, यानी इस fluid_mechanics को, fluid_mechanics को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है hydrostatics, hydrostatics और दूसरा है हाइड्रोडायनेमिक्स। ठीक है, इस fluid_mechanics को बेसिकली 2 पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है फ्लूइड, अ, सॉरी, कह सकते हो हाइड्रोस्टैटिक्स या फिर फ्लूइड स्टैटिक्स कह सकते हो, और दूसरा है हाइड्रोडायनेमिक्स। ठीक है, हाइड्रो का सेंस यही हुआ फ्लूइड या वाटर, जैसे हम जानते हैं हाइड्रो का मतलब बेसिकली वाटर कहते हैं। ठीक है, वाटर क्या एक, एक प्रकार का फ्लूइड है, तो इसका सेंस हम फ्लूइड से लेंगे, तो कह सकते हो कि हाइड्रो मतलब हो गया फ्लूइड या वाटर कह सकते हो, वाटर भी फ्लूइड है, और स्टैटिक मतलब होता है रेस्ट। ओके, यहाँ पर देखेंगे आप हाइड्रो मतलब हो गया फ्लूइड और स्टैट, अ, डायनेमिक्स बोले तो फ्लो कह सकते हो या फिर मोशन, ठीक है। तो इन दोनों को मिला करके अगर हम देखें तो हाइड्रोस्टैटिक्स का जो डेफिनेशन बनेगा, कह सकते हो it is a branch of physics which deals with the study of fluid at rest, ठीक है। It is a branch of physics which deals with the study of fluid at rest, यानी कि वह ब्रांच ऑफ फिजिक्स जो फ्लूइड के बारे में कंप्लीट स्टडी प्रोवाइड करे, लेकिन उन फ्लूइड के बारे में कंप्लीट स्टडी प्रोवाइड करता है जो कैसे होते हैं जी, रेस्ट में होते हैं, उन्हें हम बोलेंगे हाइड्रोस्टैटिक्स। <clears throat> नेक्स्ट देखो क्या है, नेक्स्ट है तुम्हारा हाइड्रोडायनेमिक्स। हाइड्रोडायनेमिक्स क्या है, तो it is a branch of physics which deals with the study of fluid in motion, ठीक है ना, फ्लो कह सकते हो या फिर मोशन कह सकते हो। तो जब हमें फ्लूइड के मोशन के बारे में पढ़ना होता है तो वो हम पढ़ेंगे हाइड्रोडायनेमिक्स में, और अगर हमें फ्लूइड के रेस्ट कंडीशन के बारे में पढ़ना होता है तो हम पढ़ते हैं हाइड्रोस्टैटिक्स में, ठीक है। कहोगे सर फ्लूइड रेस्ट में कब होते हैं, जैसे तुमने देखा होगा तालाब में पानी जो है एकत्रित है एक जगह तो रेस्ट में होगा, या फिर अगर हम बात करें ग्लास में हमने पानी रखा हुआ है, दूध रखा हुआ है, ठीक है, या फिर कप में हमने टी रखा हुआ है, तो वो सब क्या है, रेस्ट में है। तो जब फ्लूइड रेस्ट में होते हैं तो उसके बारे में डिटेल स्टडी हम कहाँ पे करते हैं, हाइड्रोस्टैटिक्स में करेंगे। और जब फ्लूइड मोशन में होंगे तो उसका डिटेल स्टडी हम करते हैं इस हाइड्रोडायनेमिक्स के अंदर, ठीक है। आइए अभी देखते हैं फ्लूइड के कुछ प्रॉपर्टी के बारे में हम डिस्कस करते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड हम देखते हैं। जैसे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है इस फ्लूइड का, उसको हम देखते हैं कि क्या है प्रॉपर्टी। देखो जी, यहाँ पे हमने क्या किया, एक फ्लूइड ले लिया, एक ऐसे फ्लूइड ले लिया है, मान लो हमने वाटर ले लिया यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे। ये जितने भी वाटर के मालिक्यूल हैं ये सारे के सारे मालिक्यूल ऑल डायरेक्शन में एक प्रेशर एग्जर्ट करते हैं, या फिर कह सकते हो फोर्स भी एग्जर्ट करते हैं। जाहिर सी बात है जब फोर्स एग्जर्ट होगा तब भी प्रेशर होगा, ठीक है। तो जो फ्लूइड के मालिक्यूल हैं या कह सकते हो वाटर के जो मालिक्यूल हैं वो ईच एंड एवरी डायरेक्शन में ऐसे कह सकते हो फोर्स एग्जर्ट करेंगे, यानी जिस कंटेनर में रखे गए होंगे उस कंटेनर के वॉल पर ऐसे चारों तरफ से ऐसे प्रेशर एग्जर्ट करेंगे, या कह सकते हो कुछ फोर्स एग्जर्ट करेंगे। इधर भी कुछ फोर्स ऐसे एग्जर्ट होगा। अब सोचने वाली बात यह है कि सर आपको पता कैसे चला कि इस पे फोर्स एग्जर्ट होगा, या फिर वाटर के मालिक्यूल हैं तो वाटर के मालिक्यूल अपने कंटेनर पर फोर्स एग्जर्ट कर रहे हैं, या आखिर कैसे पता चला आपको, ठीक है। कहोगे सर ऊपर भी तो फोर्स एग्जर्ट होना चाहिए, बिल्कुल होता है, ऊपर की तरफ भी फोर्स एग्जर्ट होता है, लेकिन इस ऊपर वाले फोर्स को अभी बेसिकली देखा जाए तो जो हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स है वो बैलेंस किए हुए है, इस वजह से रुका हुआ है स्थिर पोजीशन में, ऊपर की तरफ मूव नहीं कर रहा है। लेकिन जैसे ही हम कोई ऑब्जेक्ट अगर इसमें इमर्ज करेंगे, जब ज़्यादा क्लोजर जाएगा कोई ऑब्जेक्ट, तो उस कंडीशन में इसका इफेक्ट बढ़ जाता है। खैर वो आगे आएगा तो मैं बताऊंगा आपको। अभी फिलहाल इतना समझ लो कि जो फ्लूइड होता है, फ्लूइड के पार्टिकल्स अपने वॉल के कंटेनर पर हर तरफ एक परपेंडिकुलर फोर्स एग्जर्ट करते हैं, और हम जानते हैं परपेंडिकुलर फोर्स को क्या कहते हैं जी, Thrust कहते हैं, ठीक है। Thrust क्या है, Thrust समझते हैं क्या होता है। Thrust, the perpendicular force, the perpendicular force applied on a body, applied on a body is called thrust, ठीक है। किसी भी बॉडी पर अगर हम परपेंडिकुलर फोर्स लगाते हैं तो उसे हम Thrust कह सकते हैं, ठीक है। तो कहोगे कि सर Thrust क्या वाटर में ही सिर्फ होता है? नहीं, ऐसा नहीं है। Thrust कहीं पर भी लग सकता है, कोई भी परपेंडिकुलर फोर्स होगा तो उसे Thrust ही बोलेंगे। जैसे मैं इसका एग्जांपल लेता हूँ, सपोज कर लो कि मैं एक कील को दीवार में ऐसे सीधे लगा रहा हूँ, ठीक है, हैमर से इस पर फोर्स लगा रहा हूँ। तो जब मैं इस पर फोर्स लगाऊंगा कील पे, अगर मैं परपेंडिकुलर फोर्स लगाऊंगा तो वो क्या कहलाएगा, Thrust कहलाएगा। मैं इसको ऐसे परपेंडिकुलरली मैं पुश कर रहा हूँ, इस सरफेस एरिया के परपेंडिकुलरली मैं पुश कर रहा हूँ, यानी कि मैं Thrust अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। तो सिंपली कह सकते हो कि जितने भी Thrust होते हैं, Thrust भी एक तरह का फोर्स ही है। परपेंडिकुलर फोर्स को, यानी कि एक स्पेशल काइंड ऑफ फोर्स को हम Thrust कहेंगे। कब? जब हम परपेंडिकुलर फोर्स किसी बॉडी पर लगाएंगे, उस कंडीशन में Thrust कहलाएगा। तो अभी मैंने बताया आपको कि जो फ्लूइड के मॉलिक्यूल होंगे, फ्लूइड के मॉलिक्यूल अपने वॉल के कंटेनर पर चारों तरफ एक फोर्स एग्जर्ट करते हैं, एक परपेंडिकुलर फोर्स एग्जर्ट करते हैं, यानी कि इस परपेंडिकुलर फोर्स को हम बोलते हैं Thrust, ठीक है। ये हमें कैसे पता चले कि ये फोर्स एग्जर्ट करते हैं कि नहीं करते हैं? तो आप क्या करो, सिंपल सा एक कंटेनर लो, ठीक है, कोई भी मान लो कंटेनर लिया ऐसे, इस कंटेनर में मान लो हमने फ्लूइड को फिल किया हुआ है, ठीक है, ऐसे हमने फ्लूइड को रखा हुआ है, ऐसे बहुत सारे फ्लूइड के मॉलिक्यूल हैं जो कि फील्ड है यहाँ पे। <clears throat> हमने क्या किया, एक छोटा सा होल कर दिया यहाँ पे, ठीक है, ऐसे यहाँ पे एक छोटा सा होल कर दिया। तो आप देखोगे कि जैसे ही आपने यहाँ पे होल किया, तुरंत यहाँ से फ्लूइड के मॉलिक्यूल यहाँ से बाहर निकलने शुरू हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ से फ्लूइड के मॉलिक्यूल बाहर निकलने शुरू हो गए। अगर आपने इधर थोड़ा सा छोटा सा होल कर दिया तो देखोगे कि यहाँ से भी फ्लूइड के मॉलिक्यूल ऐसे बाहर निकलने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। नीचे कर दिया तो यहाँ पर भी देखोगे फ्लूइड के मॉलिक्यूल नीचे जाने शुरू हो जाएंगे। इसका सेंस क्या हुआ? आप खुद से सोचो कि अगर फ्लूइड के पार्टिकल अपने वॉल के कंटेनर पे, सॉरी कंटेनर के वॉल पर अगर कुछ फोर्स नहीं लगाते तो ये बाहर कैसे निकलते? नहीं निकलते ना। तो जाहिर सी बात है कि जितने भी फ्लूइड के मॉलिक्यूल होंगे वो फ्लूइड के मॉलिक्यूल अपने वॉल के कंटेनर पर एक परपेंडिकुलर फोर्स लगाते हैं और उसी परपेंडिकुलर फोर्स के कारण ये जो होल है इस होल के रास्ते से वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा, ठीक है। तो इस परपेंडिकुलर फोर्स को क्या कहते हैं बच्चों? Thrust कहते हैं। तो Thrust क्या है? Thrust is a perpendicular force acting on any body, यानी किसी भी बॉडी पर परपेंडिकुलर फोर्स जो लगेगा उसे हम Thrust कहेंगे। और आपने लिक्विड के या कह सकते हो फ्लूइड के केस में भी आपने देख लिया, ठीक है। फ्लूइड मैंने बताया कि ऐसे सब्सटेंस है जो फ्लो कर सकें। अब फ्लो सिर्फ लिक्विड ही नहीं करता, गैसेस भी फ्लो करते हैं, मीन्स गैसेस और कह सकते हो लिक्विड, ये दोनों ही फ्लूइड के ही पार्ट होते हैं, दोनों को हम फ्लूइड बोल सकते हैं, ठीक है।
अब देखना जी, Thrust तो आपको समझ में आ गया होगा, और आगे बढ़ते हैं, प्रेशर के बारे में डिस्कशन करते हैं। प्रेशर, प्रेशर तुम शुरू से पढ़ते आ रहे हो, force per unit area is called pressure, यानी किसी यूनिट एरिया पे यदि हम जितना फोर्स लगाएंगे वो पूरा का पूरा फोर्स प्रेशर कहलाएगा, यानी कि प्रेशर इज इक्वल टू मिल जाएगा फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है, इसको हम बोलते हैं प्रेशर। अच्छा, एक चीज और ध्यान देना, इस प्रेशर को हम ऐसे भी लिख सकते हैं Thrust पर यूनिट एरिया। अगर हम बात करें लिक्विड का या किसी फ्लूइड का, तो हम जानते हैं फ्लूइड के जो पार्टिकल्स होते हैं वो अपने वॉल, वॉल पे, यानी जिस जो कंटेनर है उस कंटेनर के वॉल पर परपेंडिकुलर फोर्स लगाते हैं, इसी वजह से हम उसका नाम Thrust रखे हैं, ठीक है ना। तो प्रेशर बराबर क्या होता है जी, फोर्स पर यूनिट एरिया, या फिर कह सकते हो Thrust per unit area is called pressure. तो आप खुद से सोचो कि यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल हैं, अगर वाटर मॉलिक्यूल अपने कंटेनर पर, कंटेनर के वॉल पर कुछ फोर्स लगा रहे हैं, और हम जानते हैं कि यहाँ पे इसका कुछ एरिया भी होगा, उस सरफेस का कुछ एरिया भी होगा, मीन्स प्रेशर भी एग्जर्ट करते हैं, ठीक है। तो सिंपली कह सकते हो क्या कि जो फ्लूइड के पार्टिकल होते हैं वो ईच एंड एवरी डायरेक्शन में कुछ फोर्सेस लगाते हैं और साथ ही साथ कुछ प्रेशर भी लगाते हैं, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे देखना प्रेशर बराबर मिल गया आपको Thrust पर यूनिट एरिया। यहाँ पे प्रेशर का एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, SI unit of pressure is, देखो फोर्स का क्या होता है जी, न्यूटन, और डिस्टेंस का मीटर, लेकिन यहाँ पे एरिया है तो एरिया है तो मीटर स्क्वायर हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, या फिर इसी को बोलते हैं पास्कल। पास्कल का बोलेंगे अगर सपोज कर लो कि हमने किसी बॉडी पर वन न्यूटन फोर्स अप्लाई किया और उसमें और उसका जो एरिया है, सरफेस एरिया, वो है वन मीटर स्क्वायर, ठीक है। अगर किसी वन मीटर स्क्वायर एरिया पर हमने एक न्यूटन का फोर्स लगाया तो हम कहेंगे कि यहाँ पर एक पास्कल प्रेशर एग्जर्ट हुआ है, ठीक है। तो इसका जो एसआई यूनिट होगा वो होगा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, या फिर कह सकते हो पास्कल, ठीक है। प्रेशर जो होता है वो एक तरह का स्केलर क्वांटिटी है, प्रेशर वेक्टर क्वांटिटी नहीं होता है, ध्यान में रखना। जो फोर्स होगा या जो Thrust होगा, Thrust आपका वेक्टर क्वांटिटी होगा, ठीक है। अच्छा, मैं इस फोर्स से, इस प्रेशर से रिलेटेड कुछ एप्लीकेशन को यहाँ पर डिस्कस करता हूँ। देखो कुछ एप्लीकेशंस क्या है, जैसे आपने देखा होगा कि जो बैग, जो बच्चे जो बैग टांग करके लेकर के जाते हैं, उस बैग का जो स्ट्रिप होता है उसका एरिया ज़्यादा होगा, ठीक है। ऊपर का जो स्ट्रिप होगा उस स्ट्रिप का एरिया ज़्यादा होता है, ठीक है। उसका एरिया ज़्यादा होने से क्या ताल्लुक है, क्यों आखिर एरिया ज़्यादा रखा जाता है? क्योंकि जब एरिया ज़्यादा होगा तो प्रेशर कम लगेगा, और प्रेशर कम लगेगा तो बच्चे कंफर्टेबल फील करेंगे, यानी ईजिली बैग को उठाना ज़्यादा आसान होगा और हमारा जो शोल्डर है, हमारे शोल्डर पर कम प्रेशर लगेगा, ठीक है।
तो हमें कंफर्टेबल फील होगा। अच्छा, दूसरा कंडीशन मैं बताता हूँ आपको, दूसरा एक और एप्लीकेशन बताता हूँ। आपने देखा होगा कि जो ब्लंट नाइफ होता है, ब्लंट नाइफ के कंपैरिजन में जो शार्प नाइफ होगा वो ज़्यादा बेहतर, अ, कट करता है सब्जियों को या किसी भी चीज़ को अगर आप काट रहे हैं तो ब्लंट नाइफ की अपेक्षा जो शार्प नाइफ होगा, जो तेज धारदार जो चाकू होगा, वो आसानी से सब्जी को काटेगा। क्यों? क्योंकि उसमें, अ, वो है धार है, धार कह सकते हो, यानी कि वो काफ़ी शार्प है। जब शार्प होगा मतलब उसका एरिया क्रॉस सेक्शन कम होगा, और यदि एरिया क्रॉस सेक्शन कम होगा तो प्रेशर ज़्यादा होगा। बात क्लियर हुआ? जब एरिया क्रॉस सेक्शन कम होगा तो प्रेशर ज़्यादा होगा, और प्रेशर ज़्यादा होगा तो इसलिए सब्जी आसानी से कट जाएगी। बात क्लियर हो गया होगा। और आगे बताते हैं, और भी कुछ एप्लीकेशंस बताते हैं। अगर सपोज कर लो कि हम अपने एक पैर पे से खड़े रहें, सिर्फ एक पैर पे खड़े रहेंगे तो अर्थ पर लगने वाला जो प्रेशर है उसका इफेक्ट बढ़ जाता है, ठीक है। इसलिए हम दोनों पैर पर हम ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं और ज़्यादा अच्छे से खड़े रह पाते हैं, ठीक है। फिर एक चीज़ और ध्यान देना, <clears throat> आपने देखा होगा कि जब खेतों में, अ, रोपाई होता है, यानी जब धान की रोपाई होती है, तो उस कंडीशन में जब मिट्टी गीली होती है तो जो ट्रैक्टर चलाते हैं, जो ड्राइवर होते हैं जो ट्रैक्टर चलाते हैं, वो पहिए के साथ एक और पहिया या फिर कह सकते हो आयरन का एक व्हील जोड़ देते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि उसका एरिया बढ़ जाता है, और जब एरिया क्रॉस सेक्शन दोनों साइड का बढ़ जाएगा तो नीचे लगने वाला जो प्रेशर है उस प्रेशर का इफेक्ट कम हो जाएगा और उ-, अ, कह सकते हो दलदल में फंसने के चांसेस कम होंगे, ठीक है। तो ये सब इसके एप्लीकेशन हो गए इस प्रेशर के, और लगभग आपको समझ में आ रहा होगा कि प्रेशर का, अ, इफेक्ट जब एरिया बढ़ेगा तो प्रेशर का इफेक्ट कम हो जाएगा, और एरिया यदि कम है तो प्रेशर का इफेक्ट ज़्यादा हो जाएगा। या यहाँ से भी समझ सकते हो, जैसे मान लो पाइप है, ठीक है, यहाँ पे हमने पाइप ले लिया, ओके, इस पाइप से ऐसा पानी निकल रहा है सपोज कर लो, ठीक। अगर इसका एरिया ऐसे ज़्यादा है, एरिया प्रोटेक्शन ज़्यादा है, तो पानी पास में गिर जाएगा, ठीक। मैंने क्या किया, इसके एरिया को थोड़ा सा दबा दिया, मतलब इसका जो एरिया था उसको हमने हल्का सा ऐसे दबा दिया, ठीक है, एरिया हमने कम कर दिया। जब एरिया कम करेंगे तो इसका प्रेशर बढ़ जाएगा, ये पानी दूर तक जा करके गिरेगी, ठीक है, ऐसे दूर तक जा करके गिरेगी। इसका सेंस क्या हुआ? इसका सेंस क्या हुआ कि यहाँ से जो वाटर फ्लो कर रहा है इसका प्रेशर बढ़ जाएगा। प्रेशर क्यों बढ़ेगा? क्योंकि इसका एरिया कम हो गया है, और जब एरिया क्रॉस सेक्शन कम होगा तो प्रेशर बढ़ जाएगा। यहाँ पे एरिया क्रॉस सेक्शन ज़्यादा है तो प्रेशर कम होगा, इसलिए पास में पानी गिर रहा है, और यहाँ पे एरिया क्रॉस सेक्शन कम है तो प्रेशर ज़्यादा है, इसलिए वाटर दूर जाके गिर रहा है, ठीक है ना। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा कि प्रेशर क्या होता है और प्रेशर के एप्लीकेशंस क्या-क्या होते हैं, ये सब चीज़ें आपको समझ में आ चुका होगा, ठीक है। आइए अब डिस्कस करते हैं हम लोग डेंसिटी के बारे में, समझते हैं कि डेंसिटी क्या होता है, ठीक है। डेंसिटी भी आप क्लास नाइन से पढ़ते आ रहे हो, आप जो भी चीज़ें पढ़ रहे हो लगभग वो नाइन्थ में आपने एक बार पढ़ा होगा, ठीक है। डेंसिटी का फार्मूला आप जानते होता है mass per unit volume, mass per unit volume, यानी किसी यूनिट वॉल्यूम का जो मास होता है वही क्या कहलाएगा जी, डेंसिटी, ठीक है। किसी यूनिट वॉल्यूम के मास को हम बोलते हैं डेंसिटी। तो कह सकते हो क्या, the mass per unit volume is called density, ठीक है। डेंसिटी का जरा देखना है, एसआई यूनिट क्या मिलेगा, SI unit of density is, जरा देखना मास का क्या होगा, किलोग्राम, और वॉल्यूम का मीटर क्यूब, तो हो गया किलोग्राम पर मीटर क्यूब, ठीक है। तो एसआई यूनिट ऑफ डेंसिटी क्या मिल गया, किलोग्राम पर मीटर क्यूब। जो डेंसिटी होता है, डेंसिटी एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, तो कह सकते हो कि density is a scalar quantity. इसका डायमेंशनल फार्मूला देखिएगा क्या बनेगा, dimensional formula of density, dimensional formula of density, इसको रो से रिप्रेजेंट करते हैं, इस सिंबल को बोलते हैं रो, ऐसे बना देते हैं इसको, ठीक है। तो the dimensional formula of density हमें मिल जाएगा। मास का होता है एम, वॉल्यूम का जो डायमेंशनल फार्मूला होगा वो होगा एल क्यूब, ठीक है। तो कुल मिला के क्या मिला आपको, एम एल पे पावर माइनस थ्री, ठीक है। तो ये मिल गया आपको dimensional formula of the density, ठीक है। एक और चीज़ होता है Relative density. Relative density को मैं यहाँ पे समझाता हूँ, Relative density क्या होता है। Relative density, अच्छा देखो इसका नेम से क्लियर है, रिलेटिव मतलब हमें रिलेट करना होगा, डेंसिटी मतलब किसको, डेंसिटी को, ठीक है। जब हम एक डेंसिटी को किसी दूसरे डेंसिटी के रिस्पेक्ट में रिलेट करते हैं तो वहाँ पर Relative density होता है, ठीक है। रिलेट कैसे करेंगे, Relative density बराबर हो जाएगा, Relative density बराबर हो जाएगा the density of, the density of substance with respect to the density of water, the density of water at 4 degree Celsius, ठीक है। यहाँ पर देखो हमने एक स्पेशल कंडीशन लिखा है एट 4 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। 4 डिग्री सेल्सियस लिखने के पीछे क्या वजह है ये चीज़ मैं समझाता हूँ आपको। अगर हम वाटर के डेंसिटी की बात करें या सिंपली अगर हम वाटर की बात करते हैं तो वाटर एक एनोमेलस बिहेवियर शो करता है, ठीक है। एनोमेलस बिहेवियर क्या होता है कि जब इसका, अ, कह सकते हो टेम्परेचर, जब हम इसका टेम्परेचर 4 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा करेंगे यानी कि बढ़ाएंगे तो इसकी डेंसिटी डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। और अगर 4 डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर करोगे तो भी इसकी डेंसिटी डिक्रीज हो जाती है, यानी कि दोनों ही कंडीशन में, मतलब इसकी मैक्सिमम डेंसिटी कब होगी, जब वाटर का टेम्परेचर 4 डिग्री सेल्सियस होगा, ठीक है। जब वाटर का टेम्परेचर 4 डिग्री सेल्सियस होता है उस कंडीशन में इसकी डेंसिटी होगी 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, ठीक है ना। ये उस कंडीशन की डेंसिटी है जब इसका टेम्परेचर कितना होगा, 4 डिग्री सेल्सियस होगा, ठीक। और जैसे ही हम इसके टेम्परेचर को घटाए या फिर इसके टेम्परेचर को बढ़ाए तो दोनों ही कंडीशन में इसकी डेंसिटी जो है वो डिक्रीज हो जाएगी। अब देखो डेंसिटी क्यों डिक्रीज होगी ये चीज़ मैं बताता हूँ आपको। अगर मैं क्या करूँ, उसके टेम्परेचर को बढ़ाता हूँ, ठीक है, वाटर के टेम्परेचर को यदि मैं बढ़ाता हूँ, ठीक है, तो जब टेम्परेचर को बढ़ाऊंगा तो उसका वॉल्यूम बढ़ जाएगा, ओके।
वॉल्यूम बढ़ेगा, टेम्परेचर को बढ़ाने से क्या बन जा, बढ़ जाएगा वॉल्यूम। और हम जानते हैं कि जो डेंसिटी है वॉल्यूम के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, जब वॉल्यूम बढ़ेगा तो डेंसिटी ऑटोमेटिकली घट जाएगा, ठीक है। अब कहोगे सर दूसरे कंडीशन जब ठंडा करेंगे तो क्या होगा, तो एक चीज़ और ध्यान देना कि जब भी हम वाटर को कूल करते हैं या जब उसे हम फ्रिज करेंगे तो फ्रिज करने के बाद में वो आइस बनेगा और आइस का वॉल्यूम बढ़ जाता है। आपने दे, देखा भी होगा, चाहे आपने एनालाइज किया होगा कि जब भी हम लोग रेफ्रिजरेटर के अंदर वाटर को रखते हैं वाटर बॉटल में, ठीक है, तो हम थोड़ा सा पानी का लेवल कम करके रखते हैं। क्यों? क्योंकि जब वो आ, कूल होगा, जो वाटर है जब वो कूल होगा तो उसका वॉल्यूम बढ़ेगा, ठीक है। जो बर्फ़ जब वो बनेगा तो वॉल्यूम बढ़ जाता है और वॉल्यूम बढ़ने के कारण बॉटल फटने के चांसेस ज़्यादा होंगे, ठीक है। इस वजह से हम उसमें पानी का मात्रा कम रखते हैं, ठीक है। तो कह सकते हो क्या कि दोनों ही कंडीशन में वॉल्यूम बढ़ेगा, जब इससे ज़्यादा टेम्परेचर होगा फोर डिग्री सेल्सियस से या फिर फोर डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर होगा, दोनों ही कंडीशन में जो वॉल्यूम है वॉल्यूम चेंज हो जाएगा और वॉल्यूम चेंज होगा तो डेंसिटी चेंज हो जाएगी, मीन्स वॉल्यूम बढ़ जाएगा दोनों ही कंडीशन में, तो डेंसिटी दोनों कंडीशन में घट जाएगी, यानी कि इसकी मैक्सिमम डेंसिटी जो होगी वो फोर डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर होगी। तो हमने कहा कि Relative_density बराबर होगा density of substance with respect to the density of water at four degree Celsius, ठीक है। तो इसका एसआई यूनिट क्या बनेगा बच्चों, इसका जो एसआई यूनिट होगा, its SI unit, its SI unit क्या बनेगा, कुछ भी नहीं बनेगा, ये डायमेंशन लेस होता है। आपको कहोगे सर डायमेंशन लेस कैसे, जैसे हम इसका जानते हैं मीटर सॉरी किलोग्राम पर मीटर क्यूब होगा और इसका भी किलोग्राम पर मीटर क्यूब होगा, दोनों ही डेंसिटी के फार, जो यूनिट्स हैं वो कैंसिल हो जाएंगे, यानी कि ये कैसा होता है, यूनिटलेस होता है, इसका कोई भी यूनिट नहीं होता और ना ही इसका कोई डायमेंशनल फार्मूला होता है, ठीक है। तो लगभग आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा। आज के इस लेक्चर में हमने fluid_mechanics के बेसिक को बताया है, बेसिक बेसिक चीज़ों को बताया है, छोटी-छोटी जो जानकारियाँ जो हमें होनी चाहिए उन बातों को मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है। मैं अपने अगले लेक्चर में डिस्कस करूँगा पास्कल्स लॉ को, ठीक है, पास्कल्स लॉ के एप्लीकेशंस को, वो सब टॉपिक्स अच्छे टॉपिक्स हैं, ठीक है। इसमें से बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे थे जो आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा हुआ था, ठीक है। तो यकीनन आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा और अगर आपको हमारा लेक्चर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें, ताकि जो भी ज़रूरतमंद हो, जिन्हें भी ये टॉपिक, इस टॉपिक में डाउट हो, वो इसे पढ़ करके अपना नॉलेज हासिल कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलना, क्योंकि जैसे ही मैं कल आपकी क्लास का लेक्चर अपलोड करूंगा आपको उसका लिंक मिल जाएगा और आप इजीली उसका लाभ उठा सकते हैं, ठीक है। तो तब तक के लिए विदा लेंगे, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई एनर्जी के साथ। जय हिंद दोस्तों।